सिनेमैटिक क्लैरिफायर में आपका स्वागत है। आज मैं आपको 2008 की एक क्राइम ड्रामा हिस्ट्री फिल्म दिखाऊंगा जो एक सच्ची कहानी पर आधारित है, जिसका टाइटल है 21। बेन एक MIT गणित प्रमुख हार्वर्ड में एक्सेप्ट कर लिया जाता है, लेकिन तीन हज़ार डॉलर की ट्यूशन फीस वहन नहीं कर सकता। वो एक छात्रवृत्ति के लिए आवेदन करता है जो पूरी लागत को कवर करेगी, लेकिन उसे सूचित किया जाता है कि छिहत्तर आवेदकों में से केवल एक को ही ये मिलेगा। उच्च ग्रेड और टेस्ट स्कोर होने के बावजूद उसे कड़ी प्रतिस्पर्धा का सामना करना पड़ता है। उसे एक निबंध लिखने की आवश्यकता है और निर्देशक ने उसे बताया कि छात्रवृत्ति केवल उसी छात्र को मिलेगी जो उसे प्रभावित करता है। बेन अपने सबसे अच्छे दोस्त माइल्स के साथ पुरुषों की कपड़ों की दुकान पर काम करता है और उसे सहायक प्रबंधन के पद पर पदोन्नत किया जाता है, जो प्रति घंटे आठ डॉलर कमाता है। वो माइल्स को निबंध के बारे में बताता है और कहता है कि उसे नहीं पता कि क्या लिखना है क्योंकि उसने कुछ भी उल्लेखित नहीं किया है। बेन निराश है क्योंकि भले ही उसने परीक्षाएं पास की हों, अतिरिक्त पाठ्यक्रम लिया हो और सब कुछ छोड़ दिया हो, लेकिन हार्वर्ड जाने से उसे रोकने वाली एक चीज़ है, पैसा। वे बेन का जन्मदिन का जश्न मनाने के लिए कैम के साथ एक बार में मिलते हैं। वे तीनों एक स्वचालित कार बनाकर विज्ञान प्रतियोगिता जीतने की कोशिश कर रहे हैं। MIT ने वापस एक प्रोफेसर मिकी रोजा गैर रेखीय समीकरणों पर व्याख्यान दे रहे हैं। वो कक्षा से न्यूटन की विधि समझाने के लिए कहता है। वैन बताता है कि न्यूटन ने वास्तव में जोसेफ राफसन की विधि चुराई थी, जिन्होंने 50 साल पहले वही विधि प्रकाशित की थी। प्रोफेसर प्रभावित होता है और उसे अतिरिक्त क्रेडिट का मौका देता है, इसलिए वो बेन को मोंटी हॉल समस्या के साथ चुनौती देता है, जिसे वो सफलतापूर्वक हल कर देता है। जैसे ही कक्षा समाप्त होती है, प्रोफेसर बेन के सबसे हालिया परीक्षा परिणाम की जांच करता है, जिसमें 97% अंक होते हैं। बेन माइल्स और कैम एक जिम में बास्केटबॉल खेल रहे हैं। वो एक लड़की को देखता है जिसे वो पसंद करता है। जिल हाथ हिलाती है और वो भी हाथ हिलाता है, लेकिन पता चलता है कि वो उसके पीछे किसी और को हाथ हिला रही है। उस दिन बाद में जब बेन पढ़ाई कर रहा था, एक सहपाठी उसके पास आया और उससे उसके पीछे चलने को कहा। ये थोड़ा भ्रमित था, लेकिन ऐसा करता है। उसे एक कमरे में लाया गया जिसे कुछ छात्र ब्लैक जैक टेबल पर बैठे थे और प्रोफेसर रोजा ब्लैक बोर्ड पर खड़ी थी। वो बेन से कहता है कि वो उसे मिकी कहे और उसे MIT black Jack team में शामिल होने के लिए आमंत्रित करता है। बेन को कियाना, फिशर, चॉई और जिल की टीम से मिलवाया जाता है। वे बताते हैं कि ब्लैक जैक को हराया जा सकता है और वे हर सप्ताहांत और छुट्टी पर लॉस वेगास जाते हैं और उनकी टीम में एक जगह खाली हो गई है क्योंकि पिछले सदस्य को गूगल में नौकरी मिल गई है। बेन हिचकिचाता है क्योंकि वो अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलने से डरता है। जिल कहती है, चलो बेन, ये मज़ेदार होगा। वे आगे पीछे होते हैं। बेन बहाने बनाता है कि वो ऐसा क्यों नहीं कर सकता और मिकी उसे मनाने की कोशिश करता है, लेकिन बेन अंततः मना कर देता है। अगले दिन जिल्स उसके काम पर आती है और कहती है वो एक टाई की तलाश में है। बेन उसे एक चुनने में मदद करने की कोशिश करता है, लेकिन वो वास्तव में उसे और अधिक समझाने की कोशिश करने के लिए वहाँ है और कहती है कि उसे जीवन में और अधिक चीज़ों का अनुभव करना चाहिए। वैन अंततः ब्लैक जैक क्लब में आता है और सिस्टम सीखना शुरू कर देता है।
उच्च कार्ड का मूल्य एक होता है, तटस्थ कार्ड का कोई मूल्य नहीं होता और निम्न कार्ड एक होते हैं। वो कार्ड गिनने का अभ्यास करता है और उन शब्दों को याद करता है जो टीम के प्रत्येक उच्च गिनती के लिए निर्धारित किए गए हैं। बाद में एक बार में वे टीम के प्रत्येक सदस्य सदस्य की भूमिका समझाते हैं। कियाना, चोई और जिल विभिन्न ब्लैकजैक टेबल पर केवल टेबल न्यूनतम दाव लगाते हैं और गिनती रखते हैं। जब कोई टेबल हॉट काउंट पर पहुंचती है तो खिलाड़ी के पास डीलर पर बढ़त होती है, इसलिए वे वैन या फिशर को संकेत देते हैं जो बड़े खिलाड़ी हैं, जो फिर किसी नशे में धुत अमीर बच्चे की तरह टेबल पर ठोकर खाते हैं और बड़ी शर्त लगाते हैं। जब डेक ठंडा हो जाता है तो बड़ा खिलाड़ी टेबल छोड़ देता है। बेन ट्रायल रन के लिए एक संदिग्ध गली में आता है। वो एक भूमिगत कैसीनो के अंदर जाता है जहाँ उसके स्पॉटर पहले से ही टेबल पर बैठे होते हैं। चोई उसे संकेत देता है कि डेक गर्म है और बेन टेबल पर बैठ जाता है। चोई एक वाक्य में पत्रिका शब्द का उपयोग करके बेन को सूचित करता है गिनती प्लस सत्रह है और वो बड़े दाव लगाना शुरू कर देता है। वो बहुत जीत रहा है और उत्साहित है, लगातार मुस्कुरा रहा है, जब अचानक एक बैग उसके सिर पर फेंका जाता है और उसे पीछे के कमरे में खींच लिया जाता है। एक गहरी आवाज़ उससे पूछती रहती है, गिनती क्या है? वो अनजान बनने का नाटक करता है, लेकिन अंततः हार मान लेता है और उन्हें बताता है कि ये प्लस एटीन है। ये एक परीक्षण था कि क्या वो दबाव में गिनती बनाए रख सकता। आधिकारिक तौर पर टीम में उसका स्वागत किया जाता है। अगले दिन वे लॉस वेगास के लिए उड़ान भरते हैं। वे एक होटल के स्वीट में प्रवेश करते हैं जहां मिकी प्रत्येक सदस्य को एक नई पहचान और एक भेस देता है। वो आगे बैन को निर्देश देता है कि वो ऐसे पेश आए जैसे कि वो एक दूसरे को नहीं जानते और हमेशा पानी, टॉनिक और नींबू मंगवाए और थोड़ा नशे में दिखे। रेड रॉक कैसीनो में कियाना बैन को संकेत देती है। वो दाईं ओर देखता है और अच्छी टेबल और फिशर और चोई को देखता है। वो बैठ जाता है और चिप्स के लिए दस हज़ार डॉलर का आदान प्रदान करता है और अपने पेय का एक घूंट लेने के बाद कियाना कहती है, बहुत मीठा, जो दर्शाता है कि गिनती प्लस सोलह है। बैन अपने पहले हाथ पर आठों पर दोगुना हो जाता है। डीलर इक्कीस से अधिक हो जाता है और बैन जीत जाता है। पहले से ही डॉलर चार हज़ार का लाभ उठाता है। अगले हाथ पर उसे ब्लैक जैक मिलता है और वो तीन हज़ार डॉलर और जीतता है। वो कैसीनो में अलग अलग टेबल पर खेलता है, रास्ते में चिप्स जमा करता है। वैन इतना ज़्यादा जीत रहा कि फिशर अविश्वास में देखता रह गया। सुबह होते ही चोई ने इशारा किया कि अब जाने का समय हो गया है और वे बाहर निकल गए। अगले दिन बैन को जिल ने जगाया, जिसने उसे उसका हिस्सा दिया। उसने उससे कहा कि उसने अच्छा किया, गिनती से जल्दी आ गया, बड़ा खेलने से नहीं डरता था। जब उसे आठ होना था तब आउट हो गया और फिशर से ज़्यादा पैसे कमाए। उसने उसे बताया कि वो पहले तो बहुत नर्वस था, लेकिन थोड़ी देर बाद उसे सब कुछ आसान लगने लगा। उन्हें टीम मीटिंग के लिए बुलाया गया। फिशर नशे में आया। मिकी नाराज़ है क्योंकि तीन मौक़ों पर फिशर ने ठंडे डेक पर खेला, जबकि स्पोर्ट्स ने उसे ये बताया था। मिकी ने बेन से कहा कि उसने अच्छा किया और उसे ऐसा ही करते रहना चाहिए। फिशर ने कहा शुरुआती किस्मत और इनकार किया कि उसने गलत खेला, लेकिन मिकी ने उसे उसकी जगह पर खड़ा किया। वैन वैन वापस छात्रावास में आ गया और वीकेंड से अपना हिस्सा डॉलर सोलह हज़ार सात छत की टाइल में छिपा दिया। अचानक माइल्स और कैम अंदर आते हैं और वो दिखावा करता है कि वो बिस्तर पर कूद रहा है। माइल्स पूछता है कि वो इस सप्ताहांत कहाँ था और कहता है कि उसने लगभग पंद्रह बार फ़ोन किया। बेन एक चचेरे भाई को ट्रांसफ़र करने में मदद करने के बारे में झूठ बोलता है और कहता है कि वो अपना सेल भूल गया है। सभी तीन कुछ ड्रिंक के लिए एक बार में जाने का फैसला करते हैं। बेन काउंटर पर जिल को देखता है और उसे एक बियर खरीदने की पेशकश करता है। उसके दो दोस्त हैरान रह जाते हैं और उन्हें घूरते रहते हैं। वो उन्हें ये बताने जाता है कि उसे डराने के लिए अजीब व्यवहार करना बंद करे, लेकिन वे कहते हैं कि वे शायद उससे ज़्यादा डरे हुए हैं। बेन और जिल ट्रेन में है। वो उससे पूछता है कि क्या वो स्टोर में उससे टीम में शामिल होने के लिए कहने आई थी, क्योंकि मिकी ने उसे ऐसा करने के लिए कहा था। वो कहती है कि वो सबसे होशियार लड़का है जिसे वो जानती है और इसलिए वो टीम में है और इसलिए वो स्टोर में गई थी। वो इसे किस करने की कोशिश करता है, लेकिन वो पीछे हट जाती है। वो शर्मिंदा हो जाता है और माफ़ी मांगना शुरू कर देता है, लेकिन वो उससे कहती है कि उसे इस बारे में चिंता नहीं करनी चाहिए, चीज़ों को जटिल नहीं बनाना चाहती क्योंकि वे साथ मिलकर काम करते हैं। वो कहती है कि ये उसका स्टॉप है, इसलिए वो ट्रेन से उतर जाती है। वाले वीकेंड्स में टीम लॉस वेगास घाटी के लिए उड़ान भरती है और बेन एक हाई रोलर के रूप में अपने शानदार जीवन का आनंद लेता है। लेकिन अभी भी एक बात है जो उसके दिमाग से निकल नहीं पा रही है। हर यात्रा में वो अपनी पुरानी नौकरी में पाँच साल से ज़्यादा पैसे कमाना चाहता है, पाँच साल से ज़्यादा पैसे कमाता है। बॉस्टन में वो सिर्फ बेन केपेल है, लेकिन लेकिन वेगास में वो जो चाहे बन सकता है। ये सच होने के लिए बहुत अच्छा था और ऐसा लगा कि ये कभी ख़त्म नहीं होने वाला है। सुरक्षा प्रमुख कोल विलियम टीम की निगरानी कर रहे हैं और बेन पर ध्यान केंद्रित करना शुरू कर देते हैं। उन्हें संदेह है कि वो कार्ड गिन रहा होगा। पता चला कि वो भी कार्ड काउंटर है, लेकिन वो हलचल के दूसरे पक्ष में रहना पसंद करता है। पहली बार बेन के लिए जीवन आसान था, कुछ भी बहुत महंगा नहीं था और कुछ भी पहुंच से बाहर नहीं था। फ्रेड दोस्तों के साथ कॉलेज की पार्टियों को कुछ और दिलचस्प बना दिया गया है। फिशर बेन की सफलता से बेहद ईर्ष्यालु हो जाता है और एक दिन नशे में बेन की मेज़ पर बैठ जाता है और संकेत देना शुरू कर देता है कि वे एक दूसरे को जानते हैं। इस बीच विलियम उन्हें टेप पर देख रहा होता है और नोटिस करता है कि कियाना केवल टेबल मिनिमम पर ही दांव लगाती है और बेन केवल उसके संकेत के बाद ही दिखाई देता है। वो उनसे भिड़ने जाता है, लेकिन फिशर ने हंगामा मचा दिया है और विलियम के उन तक पहुंचने से पहले ही वे चले जाते हैं। एक बार में मिकी फिशर को टीम से निकाल देता है। वो बाकी लोगों को सूचित करता है कि कैसीनो 24 घंटे में उनके चिप्स बदल रहा है, जिसका मतलब है कि उन्हें उन्हें नकद में बदलना होगा, जो वे फिशर की हरकतों के कारण नहीं कर सकते। बेन सुझाव देता है कि वे वे डांसर्स का उपयोग करके उनके लिए चिप्स बदल लें। मिकी उसे प्रतिभाशाली कहता है। उस दिन बाद में जिल ने बेन को अपने स्वीट में आमंत्रित किया और उन्होंने एक रोमांटिक रात बिताई और प्यार किया। बेन को नई गुप्त ज़िंदगी के कारण वो विज्ञान प्रतियोगिता में अपनी भूमिका की उपेक्षा करता है, जो उसे उसके दोस्तों से अलग कर देता है। वो उनके साथ मीटिंग में देर से आता है और उन्हें उनके प्रोजेक्ट के लिए गलत हिस्सा दे देता है। वे निराश हो जाते हैं और उससे कहते हैं कि वो प्रोजेक्ट के लिए उतना प्रतिबद्ध नहीं है जितना वे हैं और उसके बिना ही आगे बढ़ने का फैसला करते हैं। लॉस वेगास की अगली यात्रा के दौरान वो भावनात्मक रूप से विचलित हो जाता है। उसे एक बड़े हाथ पर एक दुर्भाग्यपूर्ण परिणाम मिलता है। वो अपनी भावनाओं को खुद पर हावी होने देता है और कियाना के इशारे पर टेबल से दूर जाने में विफल रहता है। जिल आगे आती है और उसे बाहर निकालने की कोशिश करती है, लेकिन विफल रहती है। वो अतिरिक्त दो लाख डॉलर खो देती है। मिकी क्रोधित हो जाता है और यहाँ तक कि जब बैन माफ़ी माँगता है, ये कहते हुए कि ये उसकी पहली गलती है और अन्य लोग उसका समर्थन करने की कोशिश करते हैं, मिकी टीम छोड़ देता है और कहता है कि बैन को किसी ना किसी तरह से खोए हुए दो लाख डॉलर का भुगतान करना होगा। बैन और बाकी टीम ने फैसला किया कि वे मिकी के बिना ब्लैक जैक खेलना जारी रखेंगे, जिसने 50 परसेंट हिस्सा लिया था, ये तर्क देते हुए कि उन्हें उसकी ज़रूरत भी नहीं है। जिल इस पर विचार के खिलाफ है। वैन को याद दिलाता है कि उसने केवल हॉवर्ड के लिए भुगतान करने के लिए ऐसा किया था, लेकिन भले ही उसने पर्याप्त पैसा कमाया हो, वो अब खेलना जारी रखना चाहता है। वे टेबल पर वापस जाते हैं और जीतते हैं, लेकिन मिकी छाया में छिपकर सुरक्षाकर्मियों को सूचना देता है। वैन को एक बैक रूम में ले जाता है और उसे पीटता है, जबकि उसे समझाता है कि सभी कैसीनो में जल्द ही फेस रिकग्नाइजेशन सॉफ्टवेयर होगा, इसलिए उसके दिन वैसे भी गिने हुए हैं। बैन को यह भी बताया जाता है कि विलियम और मिकी का पुराना रिश्ता है, वो उसका पीछा करता था और उसे पीटता था। यही वजह है कि मिकी अब खुद नहीं खेलता। वैन वापस चला जाता है। MIT में दाखिला लेता है और एक पत्र पढ़ता है जिसमें कहा गया है कि वो स्नातक के लिए अयोग्य है क्योंकि मिकी के एक सहयोगी द्वारा पढ़ाए जाने वाले उसके पाठ्यक्रमों में से एक को अधूरा माना गया है। वो अंदर जाता है और अपने छात्रावास के कमरे को बर्बाद पाता है। वो जो पैसा छिपा कर रखता था वो गायब है। उसने सब कुछ खो दिया था। वो उसे भी नहीं खोना चाहता है और वेगास में अपने कार्यों के लिए माफ़ी माँगता है। माइल्स और कैन वैन के बिना भी रोबोटिक्स प्रतियोगिता जीतने में कामयाब हो जाते हैं जो वहाँ देख रहा है। वो माइल्स से उसे निराश करने के लिए माफ़ी माँगता है और वो सब कुछ बताता है जो उसने किया है और वे सुलह कर लेते हैं। बैन मिकी से मिलने जाता है और उसे कैसीनो द्वारा बायोमेट्रिक सॉफ्टवेयर इंस्टॉल किए जाने से पहले वेगास की अंतिम यात्रा करने के लिए राज़ी करता है, लेकिन इस बार वे सभी भेष बदल लेंगे और मिकी बड़ा रिटर्न पाने वाला दूसरा बड़ा खिलाड़ी होगा। वे एक कैसीनो में हैं, बड़े दाव लगा रहे हैं, चिप्स जमा कर रहे हैं और मौज मस्ती कर रहे हैं। विलियम्स के आने से पहले वे छः लाख चालीस हज़ार डॉलर का मुनाफा कमा लेते हैं। जिल उन्हें संकेत देती है और वे भागते हैं। एक बैग में चिप्स फेंकते हैं और भाग जाते हैं। पीछा शुरू होता है। वे स्लॉट मशीनों के चारों ओर दौड़ते हैं और स्टाफ एरिया में प्रवेश करते हैं, जहां मिकी वैन को चिप्स फेंकने के लिए मना लेता है और कहता है कि उन्हें अलग हो जाना चाहिए। मिकी बाहर निकलने में कामयाब हो जाता है और एक लिमो में बैठ जाता है। वो खुश है, सोच रहा है कि वो सारे पैसे लेकर भाग गया है, लेकिन जैसे ही वो बैग खोलता है उसे पता चलता है कि चिप्स नकली हैं।
भागते समय बेन ने असली चिप्स को नकली चिप्स से बदल दिया। पता चलता है कि विलियम हमेशा से मिकी से नाराज़ रहा है, क्योंकि पिछली बार जब उसने उसे देखा था तो वो बहुत ज़्यादा मुनाफा कमाकर भाग गया था। इसलिए उसने मिकी को वापस वेगास में पकड़ने के लिए बेन के साथ एक सौदा किया। बदले में बेन को उस दिन जो भी मिलता है उसे रखने की अनुमति दी जाती है। लेकिन जब बेन और जिल कैसीनो से बाहर निकलते हैं तो विलियम आता है और बताता है कि उससे रिटायरमेंट के लिए पैसों की ज़रूरत है और बेन जितना बुद्धिमान है वो सफल होने का कोई ना कोई तरीका निकाल ही लेगा। इसलिए वो बंदूक की नोक पर बैग ले लेता है। मिकी जिस लिमो में बैठा था उसे विलियम ने ही सेट किया था और उसे उसी कमरे में लाया गया जहां बेन को रखा गया था। पता चलता है कि बेन के पुराने दोस्त भी कार्ड गिनने में बहुत अच्छे हैं और विलियम्स की डकैती के बावजूद छः लोगों की टीम बहुत सारा पैसा कमाती है। जब बेन निदेशक को ये कहानी सुना रहा होता है तो वो चकित दिखाई देता है और यह फिल्म ख़त्म हो जाती है।